सभी को नमस्कार। आज की क्लास का अपना टॉपिक है HISTORIOGRAPHY की क्लास में DD. Kosambi. ये भारत के प्रमुख मार्क्सवादी इतिहासकार हैं। इनका पूरा नाम दामोदर धर्मानंद कोसाम्बी है और मार्क्सवादी परंपरा के इतिहास में भारत में ये सबसे अग्रज है, फाउंडर ऑफ मार्क्सिस्ट HISTORY इनको माना जा सकता है एक प्रैक्टिकल सेंस में। DD. Kosambi वर्सेटाइल थे, यानी ऑलराउंडर किस्म के व्यक्तित्व थे। ये मूलतः गणितज्ञ थे, इतिहासकार नहीं थे, वैज्ञानिक थे। आनुवांशिक इंजीनियरिंग के इस क्षेत्र में भी इन्होंने काफ़ी कार्य किया था। तो गणितज्ञ और विज्ञान के क्षेत्र से इन्होंने इतिहास के क्षेत्र में मार्क्सवादी जो इतिहास लेखन है भारत का, उसमें एक पायोनियर की एक अग्रणी भूमिका उन्होंने निभाई। DD. Kosambi, इनका जन्म 1907 ईस्वी में हुआ। हालांकि इनका जीवन काल काफ़ी शॉर्ट रहा, 1966 में मात्र उनसठ वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया था। अगर आज की क्लास में हम इनके प्रमुख कृतियाँ और इनके विचार, यानी क्या इनकी इनका इन्फ्लुएंस रहा, किस तरह से ये भारत में इन्होंने मार्क्सवादी या एक साम्यवादी इतिहास लेखन को शुरू किया और कैसे इन्होंने मार्क्सवाद के एक परंपरागत स्थापित जो नॉर्म्स है उससे डेविएट होकर, उससे अलग होकर भारतीय संदर्भ में भी मार्क्सवाद की व्याख्या की। तो ये सब चीज़ें, जैसे ख़ास तौर पर इनको जो एशियाटिक उत्पादत उत्पादन पद्धति है, एशियाटिक मोड ऑफ प्रोडक्शन, और इंडिया में स्लेवरी है, इन सब का जो नैरेटिव दिया वो मार्क्सवाद के स्थापित नैरेटिव से बिल्कुल अलग था। तो ऐसा नहीं है कि ये मार्क्सवाद को डिटो फॉलो करते थे, बल्कि इन्होंने अपना नैरेटिव भी दिया है। तो अपने आज के इतिहासकार हैं दामोदर धर्मानंद कोसाम्बी। कोसाम्बी 1907 से 1966 ईस्वी। जैसा मैंने बताया कि DD. Kosambi ये मूलतः गणितज्ञ थे, गणितज्ञ, वह आनुवंशिकी से रिलेटेड थे, आनुवांशिकी। लेकिन इनका जो कैलिबर था, इनकी जो रुचियां थी वो बहुत ज़्यादा वाइड थी और इसलिए इतिहास के क्षेत्र में इनको अधिक जाना जाता है। और ये भारत में मार्क्सवादी इतिहास लेखन के प्रतिनिधि इतिहासकार थे, मार्क्सवादी इतिहासकार। इनके बाद में रामशरण शर्मा, रोमिला थापर, विपिन चंद्रा इत्यादि मार्क्सवादी इतिहासकार भी हुए। मार्क्सवादी इतिहास लेखन अपने एक सेपरेट टॉपिक भी है। यहाँ हम सिलेबस के अकॉर्डिंग टू द पॉइंट चलते हुए केवल कुछ से प्रोमिनेंट हिस्टोरियंस को आइडेंटिफाई करके उनके ऊपर एग्जाम ओरिएंटेड अप्रोच से चल रहे हैं। वैसे मार्क्सवादी इतिहास लेखन की टॉपिक पे जब हम चलेंगे तो पूरा उस पर डिटेल एनालिसिस भी होगा कि कैसे भारत में ये शुरू हुआ, क्या इसकी विशेषताएं हैं। बेसिकली मार्क्सवादी इतिहास लेखन फिलहाल इतना समझना है कि मार्क्सवादी इतिहास लेखन हर एक चीज़ को आर्थिक नज़रिए से देखता है। उत्पादन की जो पद्धति है उसके आधार पर वो हर चीज़ की व्याख्या करता है, समाज के विकास की, पॉलिटिकल डेवलपमेंट की, यानी उत्पादन की विधियाँ और जो भौतिकवादी जो साइन है, चिन्ह है, उनके आधार पर ही हर चीज़ की ये व्याख्या करते हैं। खैर, DD Kosambi की हम सबसे पहले रचनाओं से शुरू करते हैं। इनकी चार रचनाएं काफ़ी प्रसिद्ध हैं। इनकी पहली रचना है introduction to the history of India, ये 1956 में प्रकाशित हुई थी। Introduction to the history of India 1956 में। इनकी अगली रचना है exasperating essays, exasperating essays exercise into the dialectical method, ये 1957 में थी। एग्जास्परेटिंग एसेज, इसको शॉर्ट इतने नाम से भी कर सकते हो, बाकी इनका पूरा, इसका पूरा नाम होगा exasperating essays analysis exercise into dialectical method, exercise into dialectical method, exercise into dialectical method method ये 1956 में, ये 57 में ये पुस्तक आई थी। इसके अलावा नाइनटीन फिफ्टी नाइनटीन सिक्सटी टू में इनकी जो अगली रचना आई वो myth and reality study in the formation of Indian culture थी। Myth and reality Myth and reality. अपने को पूरा नाम याद नहीं रहे तो यहाँ तक भी सही है। Introduction to the history of India पहली किताब है, एग्जास्परेटिंग ऐसे दूसरा नाम है मिथ एंड रियलिटी, इनकी तीसरी पुस्तक है studies in the formation of Indian culture, studies in the formation of Indian culture, Indian culture, ये इनकी तीसरी किताब है। इसके अलावा culture and civilization of ancient India in historical outline, ये इनकी अगला अगली पुस्तक है, culture and civilization of ancient India in historical outline, historical outline. ये किताब 1965 में प्रकाशित हुई थी। और मिथ एंड रियलिटी वाली ये जो पुस्तक है ये 1962 में प्रकाशित हुई थी। तो culture and civilization of ancient India in historical outline, ये इनकी चौथी पुस्तक है। इसके अलावा भी इन्होंने भर्तृहरि काव्य और एक जो सुशोभित रत्नकोश है इसका भी संपादन किया, भर्तृहरि काव्य का प्रकाशन किया और जो इसका संपादन किया, और प्राचीन सुशोभित रत्नकोश है इसका भी संपादन किया। DD Kosambi माइक्रोलिथिक जो स्थल यानी सूक्ष्म पाषाण औजार के जो स्थल थे, माइक्रोलिथिक औजार मध्य पाषाण काल से संबंधित है, तो माइक्रोलिथिक माइक्रोलिथिक औजारों से संबंधित और मेगालिथिक औजार या मेगालिथिक साइट्स जिसे हम दक्षिण भारत के साइट्स हैं इनमें, इनके ऊपर भी उन्होंने कार्य किया और प्रागैतिहासिक क्षेत्र में भी इन्होंने बहुत ही योगदान दिया है। तो माइक्रोलिथिक साइट और मेगालिथिक, इन दोनों स्थलों को जो स्थल है इनका उत्खनन और इनके ऊपर इन्होंने काफ़ी शोध का कार्य इन्होंने किया था। इनका एक शोध और है जिसका नाम है stages of stages of Indian history, stages of Indian history, इंडियन HISTORY यानी भारतीय इतिहास की अवस्थाएं, ये इनका एक महत्वपूर्ण शोध कार्य है। तो ये भी काफ़ी फेमस है, स्टेजेस ऑफ इंडियन HISTORY. इसके अलावा इन्होंने आर्ट के बहुत सारे एस्पेक्ट्स पे भी इन्होंने कार्य किया है। इनकी जो ये रचना थी introduction to the history of introduction to the history of India, इसमें इन्होंने सांस्कृतिक उत्तरजीविता की पूरी प्रक्रिया पर भी इन्होंने अध्ययन किया। An introduction to the study of history, इस पुस्तक में इन्होंने sorry in an introduction to the history of history नामक पुस्तक में इन्होंने सांस्कृतिक उत्तरजीविता का भी पूरा uh, कार्य किया है, उस पर वर्क किया है। तो an introduction to the study of history, इसमें इन्होंने सांस्कृतिक उत्तरजीविता सांस्कृतिक उत्तरजीविता की पूरी प्रक्रिया का अध्ययन किया है। इसके अतिरिक्त उन्होंने आहत सिक्कों पर, पंचमार्क सिक्कों पर भी कार्य किया है और आहत सिक्कों का भी भार ज्ञात किया है। आहत सिक्कों पर कार्य वह इनका भार भी इन्होंने ज्ञात किया है। तो एक तरीके से भारत में ये मार्क्सवादी इतिहास के पायोनियर माने जाते हैं। हालांकि मूलतः ये गणितज्ञ थे, लेकिन मार्क्सवादी भारतीय परंपरा में मार्क्सवादी इतिहास के ये पायोनियर हैं। इन्होंने ये, जैसा मैंने बताया कि वर्सेटाइल जीनियस थे, बहुत सारी चीज़ों के ज्ञाता थे। इन्होंने संस्कृति, पुरातत्व और एंथ्रोपोलॉजी जिसे नृविज्ञान कहा जाता है, न्यूमिस्मेटिक मुद्रा शास्त्र, अभिलेखों का अध्ययन और ज्ञान के विभिन्न इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोचेज को इन्होंने काम में लिया है। इसके अलावा ये बहुत सारी भाषाओं के भी ज्ञाता थे। इनकी खास बात ये रही है कि ये मार्क्स और एंजल्स की जो भौतिकवादी ऐतिहासिक व्याख्या को स्वीकार तो करते हैं, लेकिन उन्होंने भारतीय परिप्रेक्ष्य में इसकी नई व्याख्या भी की है। <clears throat> इन्होंने प्राचीन भारतीय इतिहास की अपने हिसाब से या पूरे भारतीय इतिहास की भौतिकवादी व्याख्या अपने ढंग से की है। यानी कार्ल मार्क्स और एंजल्स की भौतिकवादी व्याख्या को स्वीकार करते हुए इसका भारतीय संदर्भ में जो लोकलाइज्ड इंटरप्रिटेशन है वो इन्होंने अपने ढंग से करने का प्रयास किया। तो इनकी <clears throat> जो मुख्य विशेषताएं हैं वो कुछ इस तरीके से हो सकती हैं, इनको समराइज कर सकते हैं। जैसे ये मार्क्सवादी हैं, मार्क्सवादी लेखक हैं। दूसरा, इन्होंने जो इतिहास की, भारतीय इतिहास की, भारतीय इतिहास की भौतिकवादी व्याख्या, भौतिकवादी व्याख्या अपने ढंग से की है, भौतिकवादी व्याख्या अपने ढंग से की है। और इन्होंने प्राचीन भारतीय इतिहास का अध्ययन करके इस प्रश्न का उत्तर खोजने की कोशिश की कि ए, कैसे और क्यों भारतीय समाज इस रूप में ढल गया जिस रूप में आज ये हमें दिखता है, कि किस कारण से समाज वर्तमान स्वरूप में जिसको हम देख पा रहे हैं इस रूप में हुआ। और इसके अध्ययन में उन्होंने उत्पादन की पद्धतियों का जो विकास हुआ है, खास तौर पर कृषिगत समाज में, प्राचीन भारत में चूँकि अर्थव्यवस्था का आधार कृषि था, तो कृषि समाज में किस तरह से कृषि में उन्नत तकनीकी आई, जैसे हल का विकास कैसे हुआ, ये खास तौर पर मानते हैं कि <clears throat> आर्य जो लोग हैं इन्होंने भारत में लोहे के हल की खेती के साथ कृषि में क्रांतिकारी परिवर्तन किया। हालांकि इसमें रोमेला थापर की ओपिनियन इनसे अलग भी है। रोमेला थापर कहती हैं कि, जो खुद इसमें मार्क्सवादी हैं, कि हड़प्पा सभ्यता के लोगों को भी हल का ज्ञान था, लेकिन ये खैर इनका अलग पर्सनल नैरेटिव या इंटरप्रिटेशन हो सकता है। लेकिन मेरा कहने का तात्पर्य ये है कि उत्पादन की पद्धतियों ने किस तरह से समाज और संस्कृति को निर्धारित किया कि समाज वर्तमान रूप में जिस रूप में आज हम देख रहे हैं इस रूप में आया, इसके ऊपर इन्होंने गहन अध्ययन किया। तो वे उत्पादन के संसाधनों और संबंधों में उत्तरोत्तर परिवर्तन का जो तिथि क्रम अनुसार परिवर्तन होता है या प्रस्तुतिकरण है, उसे ही इतिहास कहते हैं। इनकी एक इतिहास की जो डेफिनेशन हम ये मान सकते हैं कि उत्पादन की के संसाधनों और संबंधों में उत्तरोत्तर परिवर्तन, उत्पादन के संसाधनों व संबंधों में उत्तरोत्तर परिवर्तन का, उत्तरोत्तर परिवर्तन का तिथि क्रम अनुसार परिवर्तन प्रस्तुतिकरण ही, तिथि क्रम अनुसार प्रस्तुतिकरण ही इतिहास है, प्रस्तुतिकरण ही इतिहास है। इनकी इतिहास की इस डेफिनेशन से इनकी मार्क्सवादी या भौतिकवादी जो दृष्टिकोण है ये भी हमारे सामने आ जाता है। क्योंकि <clears throat> कृषक समाज से पहले जब शिकारी समाज था पाषाण काल में, तो शिकारी समाज से जब कृषक समाज में परिवर्तन हुआ तो कृषक समाज ने खेती की शुरुआत की। खेती की शुरुआत होते ही हमारी जो संस्कृति के निर्धारक कारक हैं उत्पादन की पद्धतियाँ, वो एक हंटिंग गैदरिंग सोसाइटी से किस में कन्वर्ट हो गए, फूड प्रोड्यूसर सोसाइटी में। पहले वो खाद्य संग्राहक से किस में कन्वर्ट हो गए, खाद्य उत्पादक में परिवर्तित हो गए। और इसने हमारी पूरी की पूरी संस्कृति, जिसमें राजनीति, प्रशासन, धर्म, समाज, सामाजिक रिश्ते, मूल्य, ये सारे ताने बाने ये परिवर्तित हो गए। और जैसे ही इस कृषि पर आधारित व्यवस्था में कृषि उत्पादन में समय समय पर तकनीकी चेंजेज आए, वैसे वैसे और ज़्यादा परिवर्तन होते गए। तो हंटर सोसाइटी से फार्मर सोसाइटी में समाज कन्वर्ट हुआ, फार्मर सोसाइटी में फिर धीरे धीरे अतिरिक्त उत्पादन के आधार पर एक शहरी वर्ग वह भी तैयार हुआ और उसके आधार पर व्यापार भी शुरू हुआ। तो पूरा का पूरा जो सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, धार्मिक जो स्ट्रक्चर है वो इस आर्थिक उत्पादन पद्धति के ऊपर निर्भर करता है। तो जो कोसाम्बी हैं ये अपने मार्क्सवादी सिद्धांत के परिप्रेक्ष्य में उत्पादन के संसाधनों और संबंधों की दृष्टि से हर चीज़ की व्याख्या करते हैं। कृषि, व्यापार, सामंतवाद, व्यक्तिगत संपत्ति, पूंजीवाद, दासता, जो वर्ग जो जिसके पास बहुत ज़्यादा संसाधन है, सामंत वर्ग, इन सब का विकास का आधार यही उत्पादन की पद्धतियां ही मानी गई है कि कृषि समाज में जिस वर्ग के पास जहाँ खेती अधिक विकसित थी वहाँ पर सरप्लस उत्पादन के आधार पर एक सामंत वर्ग भी उत्पन्न हो गया, एक व्यापारी वर्ग भी उत्पन्न हो गया, सामंत वर्ग उत्पन्न हो गया। तो उनके कार्यों को करने के लिए या जिनके पास सरप्लस प्रोडक्शन है वो अपने कार्य करवाने के लिए एक अधीनस्थ एक इस तरह का वर्ग तैयार करने लग गए जिसको दास वर्ग कहा जाने लगा, जो असमानता के रिलेशन पर आधारित था, यानी संसाधनों पर जिसका नियंत्रण अधिक था वो सामाजिक हायरार्की में उच्च वर्ग पे थे और जिनका नियंत्रण कम था वो सामाजिक हायरार्की में निम्न वर्ग पे थे। तो इस आधार पर कृषि, व्यापार, दास, सामंतवाद, व्यक्तिगत संपत्ति, पूंजीवाद, इन सब का क्रमिक विकास मार्क्सवादी दृष्टिकोण से इन्होंने इसकी व्याख्या करने की कोशिश की है। लेकिन यहाँ पर महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि DD Kosambi मार्क्सवाद की जो पूरी व्याख्या को स्वीकार नहीं करते हैं। एशियाटिक उत्पादन पद्धति की धारणा को और भारत में जो दासता की पद्धति है, स्लेवरी है, इसको वो पूरी तरह से मार्क्सवादी अवधारणा को नकार देते हैं। तो इनकी कंसेप्ट से रिलेटेड एक कोर चीज़ है, मूल चीज़ है, जिसको हमें ये याद रखना है कि DD Kosambi एशियाटिक उत्पादन पद्धति एवं दासता दासता की व्याख्या की मार्क्सवादी पद्धति को या मार्क्सवादी दृष्टिकोण को मार्क्सवादी दृष्टिकोण को नकार देते हैं। ये महत्वपूर्ण चीज़ है। एशियाटिक उत्पादन उत्पादन पद्धति है, इसकी धारणा को ये पूरी तरह से स्वीकार नहीं करते। ये और जो स्लेवरी की अवधारणा है इसको भी नकार देते हैं। ये इसकी उत्पादन पद्धति का नैरेटिव ये अपने हिसाब से सेट करते हैं। ये कहते हैं कि भारतीय समाज में ए, कोई भी जो चेंजेस हुआ है ये जनजाति से जाति की तरफ संक्रमण के तौर पर देखा जाना चाहिए। जैसे मैंने अभी एक उदाहरण दिया था कि अपने पूर्वज पाषाण काल में कैसे थे, शिकारी समाज, शिकारी से ये कृषक समाज में परिवर्तन परिवर्तित हुए। तो शिकारी समाज कैसा था? खाद्य संग्राहक, खाद्य संग्राहक, और खाद्य संग्राहक से कृषक में किसे मन परिवर्तित हुए? उत्पादक वर्ग में परिवर्तित हुए। तो शिकारी समुदाय में जो आ, समाज का स्वरूप था वो कैसा था? जनजातीय स्वरूप था। और इस जनजातीय स्वरूप से कृषक समाज में कैसी व्यवस्था आई? जाति व्यवस्था हमारे सामने आई। इसको मैं एक सिंप्लीफाई वे में आपके सामने बता रहा हूँ कि हम ट्राइबल जो एक एफिनिटी थी वो परिवर्तित होकर कास्ट आइडेंटिटी में परिवर्तित हो गई। यानी जनजातीय जो एक ताना बाना था वो जाति आधारित ताने बाने में परिवर्तित हो गया। और यही एशियाटिक उत्पादक उत्पादन पद्धति की इस आधार पर वो व्याख्या करता है कि भारत में अगर हम इसको एक्सप्लेन करें तो हम इसको भारत को जनजाति से जाति की तरफ जो संक्रमण है इस रूप में देखा जाना चाहिए, क्योंकि कृषक समाज ने यहाँ पर जातीय आधार पर जो विभाजन है उस या जातीय आधार पर समाज का जो संगठन है उसको मजबूत किया। तो जनजाति से जाति की तरफ इस तरह से परिवर्तन हुआ। जहाँ पर हम भारत में देख सकते हैं बहुत सारे फॉरेस्ट एरिया या झारखंड, छत्तीसगढ़ इस इलाकों में बहुत सारे ट्राइबल एरिया जहाँ पर कृषि सेकेंडरी थी और अभी नाइनटीन सेंचुरी के एंड तक भी जो समाज का एक बड़ा वर्ग, जनजातीय वर्ग, खाद्य संग्राहक ही था, हंटिंग पर डिपेंड करता था या फिर जंगलों से खाद्य सामग्री को संग्रह करता था। खेती वहाँ पर विकसित नहीं थी। जहाँ खेती विकसित नहीं है वहाँ पर समाज का स्वरूप कैसा होगा, जनजातीय स्वरूप। और जहाँ खेती विकसित हो गई वहाँ समाज का स्वरूप कैसा हो गया, जातीयता पर आधारित समाज। तो भारतीय जो सामंती उत्पादन पद्धति के भारतीय ऐतिहासिक जो संदर्भ है इसमें भी उन्होंने अपने निजी विचार व्यक्त किए गए। तो सामंती उत्पादन पद्धति का ये भारतीय संदर्भ है, इसको हम जनजाति से जाति की तरफ ट्रांजिशन फेज में समझ सकते हैं। एग्जाम के लिहाज से कंसेप्ट इंपॉर्टेंट है कि इस तरह की चीज़ है कि भारतीय समाज को समझने के लिए जनजाति से जाति की ओर संक्रमण की अवधारणा को समझना जरूरी है। ये बेसिक कंसेप्ट, कोर कंसेप्ट किसका है, ये DD Kosambi की कंसेप्ट है। अब इसको अगर हम और आगे देखें तो कृषक समाज के बाद में कृषक समाज के आधार पर जो अधिशेष उत्पादन हुआ उस पर एक व्यापारी वर्ग विकसित हुआ। व्यापारी वर्ग कृषक समाज शहरों गांवों में रहता था, व्यापारी वर्ग ये शहरी वर्ग पर कल्चर विकसित हो गई, यानी जंगल, जंगल से गांव और गांव से शहर, हम इस तरह से ये डेवलपमेंट हो सकता है, जंगल, जंगल से गांव और गांव से शहर। और ये जो व्यापारी वर्ग है और प्रशासक वर्ग है ये कृषि अधिशेष उत्पादनों के ऊपर ही इसकी जो प्रकृति है वो निर्भर करेगी कि व्यापारी वर्ग ज़्यादा एडवांस है या कम एडवांस। अगर कृषक उत्पादन बहुत ज़्यादा सरप्लस है तो व्यापारी और प्रशासनिक जो वर्ग है ये बहुत ज़्यादा विकसित होगा, और अगर कृषक समाज इतना ही उत्पादन कर पा रहा है कि अपनी बेयर मिनिमम नीड्स को पूरा कर पा रहा है तो उनका व्यापारी और प्रशासक वर्ग भी लेसर डेवलपमेंट वाली स्टेज में होगा, कम विकसित अवस्था में होगा, उनके गांव उनके शहर भी कम विकसित होंगे। तो इस तरह से कृषि ये उत्पादन पद्धतियाँ आपके समाज के सामाजिक, आपके प्रशासनिक, व्यापारिक, आर्थिक, धार्मिक हर दृष्टिकोण को डिफाइन करती हैं, आपके पॉलिटिकल स्ट्रक्चर को भी ये डिफाइन करती हैं। खासतौर पर जो मार्क्सवादी व्याख्या है वो ये कहती है कि छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व जब खेती का विकास गंगा घाटी क्षेत्र में बड़ी तेज़ी से होने लग गया था। तो उस दौर में जो अधिशेष उत्पादन ने जन को जनपदों में, जनपदों को महाजनपदों में और महाजनपदों को एक राष्ट्रीय राज्य के रूप में परिवर्तित होना एक स्वाभाविक रूप था। और इसी तरह छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व के जो धार्मिक आंदोलन हैं, इनके संदर्भ में भी DD Kosambi की बेसिक यही मानना है कि जो धार्मिक आंदोलन है वो तात्कालिक समाज में जो वैदिक धर्म का स्वरूप था वो समाज की बढ़ती हुई एस्पायरेशंस को, रिलीजियस सोशल एस्पायरेशंस को फुलफिल करने में, धार्मिक सामाजिक जो आकांक्षाएं थी उनको पूरा करने में सफल नहीं हो पा रहा था। इसलिए उत्पादन की पद्धतियों के कारण ही जो चेंजेस हुआ उसके कारण ही धार्मिक आंदोलन भी हुए, ऐसा DD Kosambi का मानना है। तो बेसिक हमें ये याद रखना है कि कोसाम्बी के अनुसार भारत के अतीत को अगर समझना है तो इसका जो सूत्र है जनजाति से जाति की ओर संक्रमण का है, और इसके अंतर्गत जो लघु स्थानीय समूह है एक सामान्यकृत समाज में परिवर्तित हो गए। लघु स्थानीय समूह है, जनजातीय समूह है, कृषि के कारण से किसमें परिवर्तित हो गए, एक सामान्यकृत समाज में जिसमें जाति एक डोमिनेंट फैक्टर थी उसमें परिवर्तित हो गए। हल ने, हल से जो खेती हुई इसने उत्पादन पद्धति को बदल दिया, जनजातीय ढांचे को पूरी तरह से छिन्न भिन्न कर दिया और सामाजिक जाति आधारित एक वैकल्पिक सामाजिक संगठन हमारे सामने आता है। तो इस चीज़ को एक बेसिक जो मैं चीज़ बता रहा हूँ इसको लिखने की बजाय समझने की आवश्यकता है। एक बार मार्क्सिस्ट पॉइंट ऑफ व्यू से आप चीज़ों को देखने लग जाओगे तो बड़ी आसानी से ये समझ में भी आ जाएंगी। तो इसके अलावा इन्होंने एक भारतीय इतिहास में जो अध्ययन के लिए जो परंपरागत जो दृष्टिकोण था उसका खंडन किया और एक भौतिकवादी दृष्टिकोण जैसा मैंने बता रहा हूँ इसके आधार पर इन्होंने पूरी तरह की हर चीज़ से व्याख्या करने की कोशिश की। लेकिन इस भौतिकवादी या मार्क्सवादी व्याख्या के एक ड्राबैक ये रहा कि संस्कृति के विकास में बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, केवल आर्थिक फैक्टर ही नहीं होता। आर्थिक फैक्टर माना कि सबसे इम्पोर्टेंट है, लेकिन और बहुत सारे फैक्टर्स भी इम्पोर्टेंट हैं। जैसे किसी भी सिस्टम के विकास में सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर आर्थिक है, लेकिन आर्थिक के बाद में सामाजिक है, सामाजिक के बाद में राजनीतिक और धार्मिक फैक्टर ऐसे हैं जो सबसे नीचे डेवलपमेंट ये सबसे बाद में चाहते हैं।
सबसे ग्रोथ इंजन आर्थिक का है। आर्थिक चेंजेज होंगे तो सामाजिक व्यवस्था में भी परिवर्तन होंगे, और समाज में परिवर्तन होगा तो राजनीति में भी परिवर्तन होगा, राजनीति में परिवर्तन होगा तो धर्म के प्रति दृष्टिकोण भी बदलेगा। इस तरह से ये डेवलपमेंट होता है। लेकिन सब कुछ यहाँ पर आर्थिक नहीं है। DD Kosambi का ड्राबैक ये है कि सांस्कृतिक विकास की बहुत सारी प्रेरणाएं होती हैं जिसमें वो केवल आर्थिक दृष्टिकोण पर ही बल देते हैं। जो कोसाम्बी ने इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच को या जो अंतर्विषयक अप्रोच है अध्ययन की, उसको भारतीय जो इतिहास के अध्ययन के संदर्भ में इन्होंने इसको शामिल किया। और कोसाम्बी की जो अप्रोच है वो सिंबल्स या प्रतीकों के अध्ययन के ऊपर भी ये बहुत ज़्यादा, या जो मिथक है इनके अध्ययन के ऊपर भी बहुत ज़्यादा आधारित है। तो एक मिथक जैसी अगर शब्द आए, शब्दावली आए, तो वो भी DD Kosambi से संबंधित ही है। मिथक को अगर हम एक्सप्लेन करें तो इसको दो चार एग्जाम्पल से हम समझ सकते हैं। वो ये कहते हैं कि प्राचीन संस्कृतियों के अध्ययन के लिए मिथक का अध्ययन जरूरी है। मिथक से मतलब ये है कि जैसे फॉर एग्जांपल ऋग्वेद में वो एग्जाम्पल देते हैं कि वृत्र नामक राक्षस का संहार करके जो बांध को मुक्त किया गया। ऋग्वेद में वृत्र नामक राक्षस है, इसका इंद्र ने संहार किया। तो इस मिथक को DD Kosambi ये मानते हैं कि इसके आधार पर कहानी कुछ इस तरह से या इतिहास अपने आप को इस तरह से रिप्रेजेंट करता है कि संभवतः वैदिक आर्यों ने हड़प्पा सभ्यता के बांधों को नष्ट करके उनको उनके जो आर्थिक उत्पादन की पद्धति थी कृषि की, उसकी कमर तोड़ दी और वैदिक संस्कृति अल्टीमेटली विजयी रही। तो वृत्र नामक राक्षस का इंद्र द्वारा जो नरसंहार है उसका सिंबॉलिक अर्थ इस मिथक के माध्यम से यही निकलता है कि वैदिक आर्यों ने हड़प्पाई सब, हड़प्पा सभ्यता के जो बांध हैं उनको नष्ट कर दिया था और इसके आधार पर उन्होंने नियंत्रण स्थापित किया। इसी तरह जो छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व जो धार्मिक आंदोलन हुए उसमें भी ये बताते हैं कि जो अधिक पुराने मत थे ये बदलती हुई धार जो समाज की आवश्यकताओं को पूरा करने में असफल हो रहे थे, इसलिए जैन और बौद्ध धर्म भी आर्थिक जो समाज की ज़रूरत थी उसके आधार पर जो प्रौद्योगिकी संबंधी परिवर्तन हो रहे थे, और जहाँ पर ऐसा समाज जिसमें जनजातियों का लोप हो रहा था, विलोप हो रहा था, नगर नगरीकरण की एक अवस्था आ रही थी जिसे हम छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व द्वितीय नगरीकरण की स्टेज देखते हैं, जो कृषि के सरप्लस के बिना संभव नहीं है, अतिरिक्त कृषि उत्पादनों पर आधारित जो नगरीकरण की व्यवस्था थी, वो सारे <coughs> उस समाज की जो एस्पायरेशंस हैं वो परंपरागत या पुराने जो मत है वो फुलफिल करने में विफल हो रहे थे। और इसीलिए जैन धर्म और बौद्ध धर्म के रूप में एक नई धार्मिक जन चेतना के माध्यम से उस एस्पायरेशंस को, उस आकांक्षा को पूरा करने का प्रयास किया। तो ये बेसिकली DD Kosambi के मूलतः ये विचार हैं और इसमें एक्सप्लेन करने वाली चीज़ें अधिक हैं। वीडियो को सुन के आप बेसिक नोट्स बना सकते हैं। कोर कंसेप्ट इनकी मार्क्सवादी है, भौतिक पक्ष पे ज़्यादा बल देते हैं, ये इनका एक ड्राबैक ज़रूर कहा जा सकता है, लेकिन ये सभी मार्क्सवादी इतिहासकारों का ड्राबैक है क्योंकि <coughs> वो भौतिक पक्ष पर अत्यधिक बल देने के कारण संस्कृति के विकास के जो अन्य फैक्टर्स हैं उनको इग्नोर कर देते हैं या उनको काफ़ी अंडर एस्टिमेटेड करके आंकते हैं कि उनकी कोई वैल्यू ही नहीं है। ख़ास तौर पर रोमिला थापर की एक टिप्पणी है कि DD Kosambi ने भारतीय इतिहास के लेखन में बड़ा क्रांतिकारी परिवर्तन किया। इनकी जो बड़ा सकारात्मक टिप्पणी वो DD Kosambi की इतिहास लेखन की शैली के ऊपर वो करती हैं। तो ओवरऑल DD Kosambi से रिलेटेड अगर समराइज रूप में मैं बताऊं तो इनकी जो चार पुस्तकें हैं उनके ऊपर, इनकी बैकग्राउंड के ऊपर कई बार इस तरह का प्रश्न पूछा जा सकता है कि कौन से इतिहासकार या HISTORIOGRaphy के लेखक ऐसे हैं जो मूलतः इतिहास के नहीं थे बल्कि गणित क्षेत्र के थे, लेकिन फिर भी उन्होंने इतिहास के क्षेत्र में एक पायोनियर की भूमिका निभाई, तो वो है DD Kosambi. तो विशेष रूप से इनकी जो एशियाटिक उत्पादन पद्धति की जो एक प्रोग्रेसिव नैरेटिव भारत के संदर्भ में दिया और दास प्रथा के संदर्भ में दिया, वो फिर से महत्वपूर्ण है। और भारत को समझने के लिए उन्होंने जनजातीय व्यवस्था से जाति व्यवस्था की तरफ परिवर्तन का जो एक थ्योरी दी है वो इनकी बेसिक कंसेप्ट को समझने के लिए आज से बेहद ज़रूरी है। तो चलिए नेक्स्ट क्लास में फिर मिलते हैं नए टॉपिक के साथ। Thank you.